क्या सच में yami gautam मां बनने वाली हैं? आखिर ऐसा क्या कह दिया ट्रेलर लॉन्च में yami gautam और उनके पति आदित्य धार ने कि फैंस हैरान रह गए। वेल, मैं आपको बताती हूँ। हेलो गाइज, नमस्कार, मैं हूँ साधना गुप्ता और आज की इस News में मैं आपका स्वागत करती हूँ। गाइज, yami gautam की फिल्म article तीन सौ सत्तर का ट्रेलर लॉन्च हो चुका है और जल्द ही हमें ये मूवी थिएटर्स में देखने को मिलने वाली है। आपको बता दूं कि ये मूवी रियल लाइफ इंसिडेंट से इंस्पायर्ड है और yami gautam का इस मूवी में काफी अच्छा कैरेक्टर है। बात करें मूवी में yami gautam के एक्टिंग की तो वो भी लाजवाब है गाइस। इससे पहले भी यामी एक से एक Movies में अपनी एक्टिंग का जलवा दिखा चुकी हैं और अक्सर वो हिट फिल्में देती आती हैं। और यामी की मूवी होती भी जबरदस्त है यार। अब चाहे बात उरी the surgical strike की कर लो या फिर ओ एम जी टू की, सारी ही मूवी में yami gautam ने बड़ा ही जबरदस्त रोल प्ले किया है। वहीं यामी अब तक सत्ताईस मूवी में काम कर चुके हैं गाइस, जिसमें हिंदी मूवी के अलावा तमिल, कन्नाड़ा, मलयालम और भी Movies इंक्लूड हैं। और गाइस आपको बता दूं, आज yami gautam के मूवी article तीन सौ सत्तर का ट्रेलर लॉन्च था और इस खुशी के मौके पर yami gautam और उनके पति आदित्य धार ने अपने फैंस को एक बहुत ही बड़ा सरप्राइज दिया है। गाइस, ट्रेलर लॉन्च इवेंट में यामी और उनके पति आदित्य धार ने यामी की प्रेगनेंसी की बात फैंस को बताई और कहा, हम जल्द ही पेरेंट्स बनने वाले हैं। गाइस, यामी की प्रेगनेंसी की बात सुनकर फैंस को काफी खुशी हुई है और सभी अब यामी के फर्स्ट बेबी को जल्द ही इस दुनिया में देखने के लिए एक्साइटेड भी हैं। And you know guys, Yami ने और किसी से नहीं बल्कि उरी मूवी के डायरेक्टर आदित्य धार से ही शादी की है। मूवी की शूटिंग के दौरान दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया और दोनों ने चार जून दो हज़ार इक्कीस को शादी कर ली। हालांकि अभी यामी और आदित्य शादी के तीन साल बाद अपना पहला बेबी एक्सपेक्ट कर रहे हैं और बेबी के लिए दोनों कपल काफी एक्साइटेड हैं। और गाइस, बात करें यामी की अपकमिंग मूवी article तीन सौ सत्तर की, तो ये तेईस फरवरी से थिएटर में रिलीज होने वाली है, जिसका फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो ये थी yami gautam से रिलेटेड कुछ लेटेस्ट अपडेट। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही और अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thank you.